मानी राकेज, सभापती महोदै, आज इतिहास के जिस दलहिज पहां करें, वो सामान्य दलहिज नहीं है, सभापती महोदै, जिन तीन कानूनों को समराजवादियों ने समराजवाद के हित में लिखा था, IPC, CRPC और Indian Evidence Act, जिसे House of Commons और House of Lords ने पारिद किया था, जिसे भारतियों को दास्ता के बंधन में दमन के साथ बनाकर रखने के लिए बनाया गया था, आज उन तीन कानूनों को परिवर्ति थी नहीं किया जा रहा, तीन कानूनों को पूरी तर से खारिज करके, तीन नए कानून को बनाये जा रहा है, प्रधान मंतिर नरेंद्र मोदी जी इस देश में Decolonization का एक नया इतिहास लिख रहे हैं, सभापती महुदै, इस कानूनों को बनाने में जो परिश्रम हुआ, उसकी में एक छोटी से जहा की बताना चाहता हूँ, जिसे कल माननिये ग्रिह मंत्री अमिस साजी ने लोग सभा में बताया था, अठारह राज्यों ने, सोलह उच्च नियाले नों ने, सरवच्च नियाले ने, 22 लौ इनवर्सिटीज ने, पांच विधी बित्ताओं ने, जो सिख्षाविद हैं, और 200 IPS आफ्सर्स ने, करीब 40 सांसदों ने, और स्टेंडिंग कमिटी के साथ 3200 सुझाव आए, इन 3200 सुझावों में से इन 3 कानूनों को बनाये जा रहा है, जो मुख्च बातें, जो चर्चा हुई, मैं 4-5 बातें उसे लिखित करना चाहता हूँ, जो लोग महिलाओं के हिद की बात करते थे, लेकि महिलाओं को संडरक्शन ना कानून दे पाती थी, ना पुलिस दे पाती, आज इस कानून के द्वारा 18 वर्स की महिलाओं को, यानि अथारी वर्स तक की बच्चियों को, उस स्रेनी में लाए गया है, जदि उनके साथ बलातकार होता है, तो उसे फांसी की सजा दी जाएगी, जीरो एफायार और एसकॉंडिंग, यानि फरार होने की जो संख्या थी, अपराद की संख्या 19 थी, उसे बहाक 120 कर दी गई है, सभपती महोदे, जो बुनियादी परिवर्थन हुआ है, बुनियादी परिवर्थन से समाज के सबसे हासिये के लोग, महिलाओं को और भारतिय परिवेश में आ रही नई चुनोतियों को का सामना करने में तीनों कानून सामर्थ हों, कॉंग्रेस के सासनकाल में अंठावन साल तक इस देश में कॉंग्रेस पार्टी ने राज किया, CRPC में 78 परिवर्थन किये गए, 78 संसोधन किये गए, और इंडियन एविडेंस एक में 22 संसोधन किये गए, लेकिन ये पैच्वर्थ चलता रहा, इस पैच्वर्थ से अलग हटकर, माननी ये प्रधानमंती नरेंदर मोदी जी ने, और माननी ये ग्रिवंतरी से हमिस साजी ने, इन तीनों कानूनों में आमूल चूल परिवर्थन किया, CRPC के 177 धाराओं को सेक्शन को समाप्त करद में बदलाव लाया गया है, 24 को हटा दिया गया है, इंडियन एविडेंस एक्ट में लगभग 24 धाराओं में परिवर्थन किया गया है, 6 धाराओं को हटा दिया गया है, इन समी बातों को कहते हुए मैं जो जिस बात को रिखांकित करना चाहता हूँ लोक्तांत्रिक तरीके से इस देश के हित में इस देश के संदर्म में जो टीन कानून बने हैं उसका आधार क्या है पहले आधार दमन था और दास्ता थी अब आधार मानवियता और मानवा धिकार है इन कानूनों के द्वारा मानवा धिकार को संरक्षित करने की पूरी कोशिश की गई है हर व्यक्ती यहां महसूस करें कि नियाए से दंड निकलता है पहले दंड से नियाए निकलता था तो पहले rule by law था अब rule of law है यह एक बड़ी बुन्यादी परिवर्तन इन तीन कानूनों के द्वारा किया गया है सभापती महुदे इस देश में बिटिस राजसत्ता का अंत उनिस्व सहितालिस में हुआ 47 में अंत होने के बाद यह उमीद जताई गई थी कि इस देश की मानसिक स्थिती को देखते हुए इस देश के संदर्व को देखते हुए इस देश के इतिहास वरासत को देखते हुए कानूनों में परिवर्तन किया जाएगा बड़ा सवाल उठता है जो लोग आज सदर्व में नहीं है उन से वे बाहर हैं लेकिन देश उन से सवाल पूछेगा कि आपने परिवर्तन क्यों नहीं किया पहले मुझे लगा कि वे आलज से का भाव था उनमें वह जोड नहीं था कि चीज़ को परिवर्तिन कर पर सके लेकिन जब मैंने राजसभा की बहस को देखा उसकी तीन घतनाओं का उलेग करना चाहता हूँ उनिस अगस्ट उनिस्तों उनसट को जी रामचंदर जी ने राजसभा में एक सवाल उठाया कुईन विक्टोरिया जोर्ज पंचम की मुर्तियां इस देश में क्यों लगी हुई है सरकार के पास जबाब नहीं था सरकार ने कहा कि हमारे पास हम खाली अस्थान नहीं छोड़ना चाहते हैं जब नई मुर्तियों का निर्ण नहीं होगा तिन हटाएंगे उस वक्त की सरकार को जह सास नहीं हो पाया कि ये फ्यूर्ज पंचम कौन है इनके कारण ही जालियां वाला बाग कांड हुआ इनके कारण ही सहीठ सहदत हुई इनके कारण ही हज्जारों लोग जेल में बंद हुई लेकिन 12 साल तो तब था जब 69 में सवाल हुआ 30 मार्च 1986 को इसी राज्य सभा में स्री अटल जिहारी बाजपे जी ने सवाल खरा किया कि जोर्ज पंचम की मुर्ति क्यों लगे हुई है और बाजपे जी ने सरकार को चिताते हुए कहा क्या हम अब उनके उस प्रतिमा पर चार पोल लगाने की आप प्रतिक्षा कर रहे हैं तो सरकार का जवाब था अभी निर्णय नहीं हुआ कि उस मुर्तियों बहटाएं उसके बाद 1979 में 5 मार्च 1979 को सी दत्वपंट ठेंगरी जी ने इसी राज़े सभा में सवाल खरा किया कि नॉर्ट बलॉक और साथ बलॉक में कितने बिटिस क्राउन के सिंबल्स लगे हुए हैं कितने पीलर्स पे सिंबल्स लगे हुए हैं सरकार का जवाब था कि चार पीलर्स पर सिंबल्स हैं और नॉर्ट बलॉक साउथ बलॉक के दिवालों पर कॉमन वेल्ट और बिटिस सिंबल्स लगे हुए हैं सरकार के पास जवाब था कि उचित समय आने पर हम इन संकेतों को हटाएंगे जिन लोगों ने बिटिस समराज जिवाज के साथ समाजिक जीवन जीते हुए उनके संस्कृति का हिस्टा बनते हुए जिसे मेकाले ने कहा था कोई कलर में रंग से तो भारतिय हैं लेकिन अपने सोच में अपनी समझ में अपनी बुद्धी में बिबेक में वे अंग्रेज हैं ऐसे ही जमात ने इस देश को बिटिस कानून का बंधक रखा सभापती महोदे इंडियन एविडेंस एक्ट के मैं चार सेक्शन का जिक्र करना चाहता हुँ सेक्शन 57, 37, सेक्शन 81, सेक्शन 82 इसका कोई भी भारतिय पढ़ेगा उसमें बिटिस क्राउन, His Majesty, बिटिस पार्लेमेंट, क्राउन स्प्रिंटिंग प्रेस इन सब का जिक्र है यानि आजादी के 47 में आजाद देश हुआ और 70 साल तक हमारे कानूनों में बिटिस अमराजवाद, बिटिस क्राउन, बिटिस पार्लेमेंट, बिटिस खाई कोर्ट, बिटिस सील्स, बिटिस सिंबल्स और लंदन गजट इसका जिक्र होता रहा आज उन कानूनों को अब दस्त कर दिया गया है सभापती महोदे, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस देश को डिक्रोनाइज करने का जो एक बड़ा अभियान छे रहा है वो है एक सर्वसमावेशी अभियान है मैं एक चिंतक को उद्धित करना चाहता हूँ गुटो को कैसे गुटो कि उन्हें बातों को प्रधान मंती नरेंद्र मोदी जी के इस कार्ज करमों में दिखाई पर रहा है गुटो ने कहा जिस परकार से राजपच को कर्तक में पत्र बनाया जिस परकार से दोहजार उन्नीस में बजट के उस उपनिवेशिक स्वरूप को बदल दिया दोहजार सत्रह में लाल बत्ती को समात कर दिया एक एक नहीं ऐसी पधधती शुरू ही जिसमें हम पर गजनी, गोरी, मौंट बेटन, करजन जिसका दबाव इस देश की संस्कुती पर इस देश की बिधा पर उरोप केंद्रिथा उसे समात करने का काम किया सभापती महदे तीन बड़े नाम हैं जिन्होंने डीकॉलनाइजिसन का काम किया है दुनिया में लिए से ध्यांदिक काम थे अफ्रिका के वो थ्योंग गगुई जिन्होंने डीकॉलनाइजिंग माइंड की बात कही हिंदुस्तान के क्रिस्चन भटाचारिये जिन्होंने बिचारों के स्वराज की बात कही अब गगुई से लेकर भटाचार तक और अमरेका में बैठी हुई भारतिय मूलकी गायत्री अस्विति भाग अब इन तीनों के बैचारी के बात की हम सेमिनार करते रहे Decolonation पर हम लेख लिखते रहे प्रणामंत्री मरेंदर मोजी भी दुनिया के अकेले सासक हैं अकेले ऐसे प्रणामंत्री हैं जिन्होंने राज़ती काजादी के बात वैचारी काजादी को सांस्कृति काजादी को सामाजी काजादी को अपना एक मीशन बनाया और इस मीशन के कारण वहाँ ख़ार जो चीन का Global Times भारत का आलोचक है लेकिन जब एक शक्ती के साथ एक उद्देश के साथ काम होता है तो Global Times ने लिखा 30 में 2023 को अपने संपाद़े में समर्थन करते हुए लिखा स्भापती महदव एक मिन में समाथ करता हूँ कुई इमोशनली सपोर्ट इंडियाज मूब फ़र दी कोलनाईजिशन और मैं इस ते जोडता हूँ गार्डियन अकवार ने उनिस में 2014 को जो प्रणमंत्री जी के बारे में लिखा मोदी जी निव ट्रिस्ट अफ देस्टीनी उसमें जो कहा था कि प्रणमंत्री नरेंदर मोदी जी भारत की सांस्कृतिक वैचारिक प्रिष्ट मुमी को अंग्रेजियस से अलग करना चाहते है जो प्रणमंत्री मोदी जी ने आज का संदेश पूरी दुनिया को दिया है दिसा दिप्त हो उठी प्राप्त कर पुन्य प्रकास तुम्हारा लिखा जा चुका अनलक्षरों में इतिहास तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मानी राकेश जी मेसेज फ्रम लोकसभा सेकेटरी